हेलो, राधे राधे दोस्तों, और आपका स्वागत है आपके अपने channel Pooja mom and beauty blog में। तो आज मैं आप लोगों के संग शेयर करने वाली हूँ कि अक्षय तृतीया में, तृतीया पे आप क्या खरीदें जिससे हमारी माता लक्ष्मी की विशेष कृपा हमें प्राप्त हो। तो आप पंद्रह में से कोई भी एक चीज़ खरीद खरीद कर लाइए अपने घर। अगर आप सोना चांदी नहीं खरीद पाते हैं तो क्या खरीदें? तो चलिए करते हैं आज की वीडियो शुरू। तो अक्षय तृतीया पर आप जो हैं सबसे पहले श्री यंत्र एक ज़रूर लाइए। श्री यंत्र चाहे स्फटिक के लाइए, सोने के लाइए, चांदी का लाइए या तांबे का लाइए, जिसकी भी आपकी सामर्थ्य हो तो आप उसका एक स्फटिक ज़रूर लाइएगा। क्यों? स्फटिक श्री यंत्र ज़रूर लाइएगा, इससे माता लक्ष्मी की विशेष कृपा आपको प्राप्त होती है। और दक्षिणावर्ती शंख भी आप अक्षय तृतीया पर ला सकते हैं, क्योंकि इससे भी माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा होती है। और अगर आप सोना चांदी नहीं खरीद पाते हैं तो आप एक दिया खरीद दिया खरीद लीजिए, चाहे वो सोने का हो, चांदी का हो, तांबे का हो या फिर पीतल का हो, ये भी सोने चांदी के बराबर ही माना जाता है। तो आप एक दिया ज़रूर खरीद सकते हैं। और एक गरुड़ घंटी भी अपने मंदिर के लिए ज़रूर लाइए कि हाँ, एक गरुड़ घंटी ज़रूर लाइए। अगर आप सोम और माता लक्ष्मी की चरण पादुका आप अपने घर में ज़रूर लाइएगा। अगर आपके घर में चरण पादुका पहले से हैं तो आप उसका अक्षय तृतीया पर विधि पूर्वक पूजन ज़रूर कीजिए, क्योंकि इस दिन माता लक्ष्मी धरती पर आकर सभी के यहाँ देखती हैं कि हमारा भक्त को पूजा कर रहा है, तो उस पर विशेष कृपा माता लक्ष्मी करती हैं। तो इस प्रकार आप विधिवत पूजा ज़रूर कीजिएगा। और इस दिन चावल भी ज़रूर लाइएगा, क्योंकि अक्षय का मतलब ही होता है जिसका कोई क्षय ना हो। तो अक्षय तृतीया पे आप चावल ज़रूर लाइएगा। और चने की दाल, चने की दाल भी लाना बहुत शुभ माना जाता है। चने की दाल भी आप अक्षय तृतीया पे ज़रूर लाइएगा, क्योंकि इस दिन जो अनाज होता है ना, उसका भी दान बहुत का विशेष महत्व होता है, इसलिए आप ज़रूर लाइएगा चावल और चने की दाल। और अक्षय तृतीया पर माता लक्ष्मी की मूर्ति ज़रूर लाइएगा, चाहे वो आप, अगर आपकी जैसी सामर्थ्य हो, आप सोने की भी ला सकते हैं, चांदी की भी ला सकते हैं और पीतल की भी ला सकते हैं। तो जिसकी भी आपकी सामर्थ्य हो आप वो मूर्ति ज़रूर लाइएगा। अगर आपके घर में माता लक्ष्मी की मूर्ति है तो माता लक्ष्मी के साथ विष्णु भगवान की भी पूजा अवश्य करनी चाहिए आपको अक्षय तृतीया वाले दिन, क्यों और विधि विधान से कीजिए। इससे माता लक्ष्मी के संग संग माँ भगवान विष्णु की भी आपको विशेष कृपा प्राप्त होती है।
और इस दिन जौ भी खरीदना बहुत पुण्य सम, समझा जाता है क्योंकि जौ का दान भी आप कर सकते हैं। और आप घड़ा भी ला सकते हैं, घड़ा खरीदना बहुत शुभ माना जाता है। बस घड़ा जो है ना, पानी का भरा वो जल भर कर ही लाएँ, खाली ना लाएँ घर पे। और उसको दान भी कर सकते हैं, जल भर के आप घड़े का दान कीजिए, बहुत पुण्य समझा जाता है, बहुत पुण्य माना जाता है इसका। और इस दिन आप बर्तन खरीद सकते हैं तो बर्तन खरीदना भी बहुत शुभ माना जाता है अक्षय तृतीया वाले दिन। अगर आपकी जो भी सामर्थ्य हो, आप बर्तन सोने के भी ला सकते हैं, चांदी के भी ला सकते हैं, या फिर पीतल के भी ला सकते हैं, कांसे के भी ला सकते हैं। तो अगर ये नहीं सामर्थ्य है तो लड्डू गोपाल के लिए कुछ थोड़ा सा ले आइए। और जैसी भी आपकी सामर्थ्य हो वैसा आप अपना काम कर सकते हैं। और अक्षय तृतीया वाले दिन आप तुलसी का पौधा ला सकते हैं और उसको अपने घर में स्थापित कर सकते हैं, क्योंकि इससे भगवान विष्णु की और माता लक्ष्मी की आपको दोनों की विशेष कृपा प्राप्त होती है। तो इस प्रकार से आप पंद्रह चीज़ों में से कोई भी एक चीज़ आप अपने घर में ला सकते हैं, जिससे धन समृद्धि आपके घर पूरे साल बनी रहे। और इस दिन जो भी आप दान करते हैं ना, उसका कभी क्षय नहीं होता है। उस दान का पुण्य हमेशा आपके संग रहता है, उसका कभी नाश नहीं होता है। इसलिए आप अक्षय तृतीया वाले दिन इन चीज़ों का लाइए घर पे और दान भी कीजिए आप जौ, चावल, जौ दान करने का और घड़े, जल भर के घड़ा दान करने का विशेष महत्व है इस दिन। तो आप इस दिन ये ज़रूर कीजिए, इस इस पुण्य का कभी क्षय नहीं होता, ये पुण्य हमेशा आपके संग रहेगा। और वो अक्षय तृतीया वाले दिन आप रामचरितमानस का पाठ करना विशेष फलदायी होता है और भगवान विष्णु की दशा अवतार की कथा का भी आप पाठ कर सकते हैं। तो इन दो दो का पाठ ज़रूर करना चाहिए आपको, इससे विशेष पुण्य की प्राप्ति होती है। और और अक्षय तृतीया वाले दिन जो लोग पहले, सबसे पहले जनेऊ पहनते हैं ना, वो नहीं करना चाहिए, अच्छा नहीं माना जाता है। तो ये सब जानकारी है। और इस दिन क्या नहीं करना चाहिए, आप उपनयन संस्कार नहीं करना चाहिए, यह अशुभ माना जाता है। और अक्षय तृतीया वाले दिन जो पहले जनेऊ, जो पहली बार जनेऊ धारण करते हैं ना, वो बिल्कुल नहीं करना चाहिए, ये भी अशुभ माना जाता है। और अक्षय तृतीया वाले दिन जैसे किसी चीज़ का अनुष्ठान करना, किसी पाठ का अनुष्ठान करना विशेष फलदायी होता है। उससे संतों के संतों संतों का दर्शन करने के बराबर का पुण्य आपको प्राप्त होता है किसी भी चीज़ का अनुष्ठान करने से। तो आप ये किसी चीज़ का भी अनुष्ठान कर सकते हैं। अगर आपके पास जैसे किसी पंडित को बुलाने का सामर्थ्य नहीं है तो आप खुद भी कर सकते हैं, रामचरितमानस का पाठ कर लीजिए या।
या कथा पढ़ लीजिए। तो इस प्रकार से आप अनुष्ठान कर सकते हैं और अक्षय तृतीया पर ढेर सारा पुण्य प्राप्त कर सकते हैं। और जो लोग अक्षय तृतीया पे कोई अनुष्ठान करके पूजा पाठ विधि विधान से करते हैं, उनको वैकुंठ की प्राप्ति होती है, क्योंकि विष्णु भगवान लक्ष्मी माता वहीं पे रहते हैं। विष्णु भगवान लक्ष्मी माता की विशेष कृपा उसको प्राप्त होती है। तो अगर आपको हमारी दी हुई जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और कमेंट करना ना भूलें। तो फैमिली वालों के संग शेयर करिए। तब तक के लिए राधे राधे, बाय बाय, नमस्ते। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो के संग, एक अच्छी सी जानकारी संग। तब तक के लिए बाय बाय।